बड़ी खबर, अभी मैंने आपको एक वीडियो बनाकर बताया कि कैसे रिया चक्रवर्ती मॉर्चरी के अंदर गई थी, उनको वहां ले जाया गया, उन्होंने वहां पर वक्त बिताया, अस्पताल में उस जगह पर उन्होंने 45 मिनट बिताए। और आज एक न्यूज़ चैनल ने जाकर मॉर्चरी के ऑफिसर से बातचीत की, चौंकाने वाला खुलासा, बातचीत Sting Operation, उनको ये बताए बिना कि वो मीडिया से हैं, जाकर के उनसे बातचीत की, ये बताया कि हमारी बॉडी हम देखने जाना चाहते हैं, तो चौंकाने वाला खुलासा हुआ। इसीलिए सीबीआई को ये केस सौंपा गया है। बने रहे मेरे साथ, इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए। कूपर अस्पताल पर सवाल उठ रहे हैं। 45 मिनट रिया वहां पर थी, मैंने आपको सुरजीत का इंटरव्यू दिखाया जो वहां पर लेकर गए थे, लेकिन मॉर्चरी के अंदर किसी को भी जाना अलाउड नहीं है। वहां के ऑफिसर का, मॉर्चरी के ऑफिसर का एक चैनल के रिपोर्टर ने Sting Operation किया, उनसे कहा कि हम मरीज के रिश्तेदार हैं और हम अपनी बॉडी देखने जाना चाहते हैं। उन्होंने कहा किसी को जाना अलाउड नहीं है, पुलिस की इजाज़त होगी तो ही कोई जा सकता है, अदरवाइज मॉर्चरी में कोई भी अंदर नहीं जा सकता, मॉर्चरी में कोई भी अलाउड नहीं है। मैं आपको बता दूं, कूपर अस्पताल में ये अफसर ने सीधे सीधे बताया कि मृतक के परिवार का सदस्य भी घर में अंदर नहीं जा सकता है, लेकिन रिया को वहाँ शवगृह में जा नहीं सकता है, लेकिन रिया को वहाँ आसानी से एक्सेस मिल गया। क्यों, किसकी मदद से? डेफिनेटली पुलिस ने कहा होगा। पुलिस क्यों रिया की मदद कर रही थी, ये सवाल उठाए जा रहे हैं, ज़बरदस्त सवाल उठाए जा रहे हैं। क्या इसी रिया को सपोर्ट किया जा रहा था पुलिस की ओर से, प्रशासन की ओर से, महाराष्ट्र प्रशासन की ओर से? क्या इसलिए सीबीआई की जांच की मांग की गई? क्या इसमें वाकई मर्डर का एक बड़ा भयानक एंगल शामिल है? बड़े सवाल उठ रहे हैं, लगातार मीडिया के गलियारों में सवाल उठ रहे हैं। ये Sting Operation चौंकाने वाला है, जहां मॉर्चरी का ऑफिसर साफ तौर पर कह रहा है कि मृतक का परिवार भी अंदर नहीं जा सकता जब तक पुलिस इजाजत ना दे। और रिया को वहां किसकी इजाजत से अंदर, अंदर जाने मिला? पुलिस को किसने कहा था कि रिया को अंदर ले जाएं? कौन है जो रिया को हेल्प कर रहा है? कौन है रिया का आका जो रिया को सपोर्ट कर रहा है? बहुत सारे सवाल। क्या इन्हीं तमाम वजहों की वजह से सीबीआई आई है? क्या अब ये सब खुलासे होंगे? इंतजार कीजिए, सारी खबरें लेकर आऊंगी आपके सामने सबसे पहले बेबाक तरीके से। बने रहे मेरे साथ, और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए। और मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त सरिता सिंह।